दिंडोरी मंदलाव जिले के साथ ही बर्गी बांत के जल ग्रहन शेतर में दो दिन हुई बारिस से जल इस्तर एक बार फिर बढ़ चुका है हाला कि बारिस बंद हो चुकी है लेकिन बर्गी बांत के जल ग्रहन शेतर में पानी की आवग जाई है जिसके कारण दे राद दो गेट को फिर खोल दिया गया अब 21 गेटों में से बाद के 7 गेट खुले हैं जिनसे पानी छोड़ा जा रहा है बरकी बाद के 7 गेट खोले जाने के बाद नर्मदा नदी का जल स्तर एक बार फिर बढ़ गया है जानकाली के मुताबिक खोले गये साथ गेटों में से 3 गेट को देड़ देड़ मीटर दो गेट को एक एक मीटर और दो गेट आधा आधा मीटर खुले हुए हैं इन गेटों के माध्यम से 1375 क्यूमेक पानी को छोड़ा जा रहा है जिसमें से 1,75 क्यूमेक पानी गेटो से और 200 क्यूमेक पानी पावर हाउस से छोणा जा रहा है बांध में पानी की आवक 913 क्यूमेक दर्च की गई है यही वज़े है कि बांध से छोड़े जा रहे पानी के कारें नर्वदा नदी एक बार फिर उफान पर आ गई है जिससे नर्वदा नदी का जलिस्तर करीग 5 फिर तब बढ़ चुका है जिससे जवलपुर के गवारी घाट, तिलवारा घाट, भेडा घाट से अन्य घाटों में जलिस्तर बढ़ गया है